नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel stock news by RB में। तो PM MODI ने आज कौन कौन सी बात की है, देखिए एक तो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग करने की बातें की हैं, और कौन कौन सी बातें की कि तीन बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट आई है इंडिया के एरोस्पेस में, जो कि पिछले चौदह साल में भी नहीं आई थी, सिर्फ 600 मिलियन आई थी, उसकी जगह तीन बिलियन है, ये पाँच गुना। और एक और बड़ी बात की है, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में पच्चीस बिलियन डॉलर तक पहुंचना है इंडिया को आने वाले दो से तीन साल के अंदर अंदर। और एक्सपोर्ट कितना होगा, पाँच बिलियन डॉलर का, तो ये पाँच गुना है। पी एक्सपोर्ट के नाम पे इंडिया में कुछ ज़्यादा है नहीं। तो कौन कौन से स्टॉक हैं जिनको फ़ायदा हो सकता है इससे, इस अनाउंसमेंट की वजह से? क्योंकि देखिए बनाना इन्हीं कंपनीज को है जो इंडिया में अभी एग्जिस्ट करती हैं। सबसे पहले भारत इलेक्ट्रॉनिक्स है आपके नाम पे, दूसरी अगर बात करूं तो आपकी भारत डायनेमिक्स आती है डिफेंस के स्टॉक में, तीसरा आपका H A L Hindustan aeronautics जो कि बहुत मेजर बढ़ने वाला है, आप ध्यान रखिएगा ये स्टॉक बहुत मेजर बनेगा। पारस डिफेंस एंड स्पेस ये भी मेजर पार्ट प्ले करने वाला है, क्योंकि एरोस्पेस में वाकई में बहुत कॉन्ट्रैक्ट्स भी आने वाले हैं आने वाले टाइम में, और पैसा भी बहुत आने वाला है। आपका डॉक शिप, शिप बिल्डर मैकजोन, दूसरा कोचिन शिपयार्ड, तीसरा एस्ट्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स लिमिटेड, चौथा भारत फोर्ज, फिर जैन टेक्नोलॉजीज, ये सब स्टॉक्स हैं एक्चुअली में। तीसरे नंबर पे मेरे को कहे तो एस्ट्रा माइक्रोवेव पे जाऊंगा, फिर मैं जैन टेक्नोलॉजी। अगर किसी को ड्रोन से रिलेटेड जो टेक्नोलॉजी है उस स्टॉक पे पैसा लगाना है लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है स्टॉक्स, आने वाले दो तीन साल के लिए है, क्योंकि दो तीन साल में एक्सपोर्ट इतना होगा तब भी इसमें बेनिफिशियल होगा। Aerospace plus drones plus defence, देखिए ये सारे स्टॉक्स हैं, इनको स्टडी कीजिए, इनको बहुत फायदा हो सकता है आने वाले टाइम में, और ये मल्टी बैगर साबित हो सकते हैं। प्लीज स्टडी करिए, अपनी लिस्ट में जरूर रखिएगा।